Media क्या होता है? देखिए, Media मतलब होता है कि कोई भी प्लेटफॉर्म जिसके थ्रू आप अपनी बात दूसरे तक पहुंचाते हैं। आपको अपने दोस्त से बात करनी है तो आप क्या करते हैं, व्हाट्सएप का यूज़ करते हैं, टेलीग्राम का यूज़ करते हैं, या फिर आप कॉल कर लेंगे। क्लियर? तो वो क्या हो गया, व्हाट्सएप, टेलीग्राम या फिर फेसबुक या फिर जो आपने कॉल किया वो क्या हो गया, मीडियम हो गया, प्लेटफॉर्म हो गया जिसका यूज़ करके आपने अपनी बात जो है सामने वाले तक पहुँचाई। इसी तरीके से कंपनीज जो होती है प्रोडक्ट बनाती हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, तो उनको भी अपने प्रोडक्ट के बारे में, अपने सर्विस के बारे में, उसकी अवेलेबिलिटी के बारे में, उसके फीचर्स के बारे में, उसकी आ, क्या कहते हैं कि क्या क्या उसकी प्राइसिंग है, उसके बारे में उनको कम्युनिकेट करना होता है कस्टमर्स को। तो उसके लिए वो क्या करती है, डिफरेंट प्लेटफॉर्म का यूज़ करती हैं। वो चाहे तो वो न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट करके शो कर सकती हैं, वो चाहे तो गैदरिंग करके कोई इवेंट जो है ऑर्गेनाइज करके अपने प्रोडक्ट के बारे में बता सकती है, वो चाहे तो टेलीविज़न पे सीरियल्स या फिर मूवीज़ के बीच में एडवर्टीजमेंट दिखा के अपना जो है एडवर्टीजमेंट कर सकती हैं, ठीक। या फिर आपने जैसे अभी अभी ये वीडियो देख रहे होंगे तो हो सकता है कि आपको स्टार्टिंग में जो है एडवर्टीजमेंट दिखाओ या फिर आपको वीडियो के बीच में कहीं एडवर्टीजमेंट आ जाएगा। तो कई कई सारे जो है प्लेटफॉर्म होते हैं, कई सारे टेक्निक होते हैं जिसका यूज़ करके वो अपने आप प्रोडक्ट के बारे में, अपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग के फीचर्स के बारे में, अवेलेबिलिटी के बारे में आपको कम्युनिकेट करते हैं। तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Media कहलाती है। Media मतलब क्या हो गया, कम्युनिकेशन चैनल हो गया जिसका यूज़ करके वो कम्युनिकेट करते हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में दूसरों को बताते हैं। प्रोडक्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कस्टमर्स को इन्फॉर्म करती हैं। यूज्ड फॉर एडवर्टीजमेंट, यानी कि वो Media किसको कहेंगे, वो कम्युनिकेशन चैनल जिसका यूज़ किया जा रहा है किसके लिए, एडवर्टीजमेंट के लिए। तो ये क्या हो गया, ये एक तरीके का लिंक हो गया किसके बीच में, सेलर और बायर के बीच में। बट ऑब्वियस बात है कि सेलर और बायर, यानी सेलर को कोई भी प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है तो वो किसके थ्रू देगा, Media चैनल के थ्रू, कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू। आप देखते हैं Media, Media न्यूज़, जितने भी न्यूज़ चैनल हैं वो भी Media कहलाते हैं। वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट जगह की खबरें जो है वो आपको जो है बताते हैं, खबरें सुनाते हैं, आप तक खबरें न्यूज़ पहुंचाते हैं, इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। तो वही चीज़ क्या हो गया, वो Media हो गया। तो इसी तरीके से जब प्रोडक्ट्स के बारे में कोई भी गुड्स और सर्विसेज है उसके बारे में आप तक जब इन्फॉर्मेशन आती है तो जिसके थ्रू आती है वही चीज़ क्या हो जाएगा, Media कहलाएगा। तो according to Philip Kotler, communication channel through which message moves from sender to receiver is called media. तो वो कम्युनिकेशन चैनल जिसके थ्रू जो मैसेज होता है वो सेंडर से रिसीवर तक पहुंचता है उसको हम क्या कहते हैं, Media कहते हैं। तो Media का काम क्या हो गया, इन्फॉर्म करना, एजुकेट करना, इंटरटेन करना, परसुएट करना, यानी कि इन्फ्लुएंस करना कि आप प्रोडक्ट को देखें, एडवर्टीजमेंट को देखें और आप अपने मन में बनाएं कि हाँ आपको ये प्रोडक्ट परचेज करना है, आप जाके मार्केट में जाके प्रोडक्ट को परचेज कर लेते हैं। तो ये जो है इसका मेन रोल होता है Media का कि वो आपको इन्फॉर्म करता है। जैसे न्यूज़ चैनल आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं, एजुकेट करते हैं, इंटरटेन करते हैं। अब ये क्या है, हम एजुकेट कर रहे हैं, एंटरटेनमेंट आपने बहुत सारे यूट्यूब में आप बहुत सारे चैनल देखते हैं जहाँ पे आप एंटरटेनमेंट आज करते हैं, वहीं पे परसुएट आपको इन्फ्लुएंस भी होता है। मोटिवेशन चैनल्स आप चले जाएँ तो वहाँ पे आपको इन्फ्लुएंस भी किया जाता है कि आप ये काम कर सकते हैं, सुबह जल्दी उठ सकते हैं, आप जो है अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, तो वो परसुएट का काम हो गया। तो Media के बहुत सारे रोल होते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे हम एडवर्टीजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो गया Media का मेन रोल कि वो आपको इन्फॉर्म करता है, परसुएट करता है, एजुकेट करता है, ठीक।
अब बात कर ले कि टाइप ऑफ Media की, Media कितने प्रकार के होते हैं। तो नॉर्मली तो Media दो ही प्रकार के मेन टाइप हैं, जो दो प्रकार के होते हैं, प्रिंट Media और ब्रॉडकास्ट Media. प्रिंट Media मतलब क्या होता है? प्रिंट Media मतलब कि जो प्रिंटेड फॉर्म में होता है, जैसे कि बुक्स आपका प्रिंटेड फॉर्म में है। इसी तरह से newspaper, magazine, brochures, outdoor board जो आप देखते हो रोड के किनारे बिल बोर्ड्स लगे हुए हैं, वो सब क्या है, वो प्रिंटेड फॉर्म में है और इसको हम कहते हैं प्रिंट Media. यानी कि जब कोई कंपनी प्रिंटेड फॉर्म में अपने एडवर्टीजमेंट्स करती है, कम्युनिकेट करती है, तो उसको हम प्रिंट Media कहते हैं। Newspaper, magazine, brochure, outdoor board, ये सब चीज़ हो गई। वहीं पे जो दूसरा मेन इंपॉर्टेंट टाइप है that is broadcast media. Broadcast मतलब कि जहाँ पे चीज़ें टेलीकास्ट की जा रही हैं, यानी रेडियो, टीवी, ये क्या है, ये ब्रॉडकास्ट Media में आता है, ठीक है। जैसे आप यूट्यूब चैनल पे देखते हैं तो ब्रॉडकास्ट किया जाता है, लाइव ब्रॉडकास्टिंग हो रही है, ठीक। तो ब्रॉडकास्ट Media, रेडियो, टीवी, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं, जहाँ पे आपको प्रिंटेड फॉर्म में नहीं बल्कि वॉइस में, वीडियो के फॉर्म में आपको वहाँ पे एडवर्टीजमेंट्स दिखता है। वहीं पे दूसरा अदर टाइप में आ जाता है आउटडोर Media. आउटडोर Media जो घर के बाहर जब आप निकलते हैं तो जो एडवर्टीजमेंट्स आप देखते हैं वो आउटडोर Media होता है। जैसे बिलबोर्ड जो रोड के किनारे वाली बात होगी, रेलवे स्टेशन पे चले जाएँ तो टीवी बैनर्स लगे हुए हैं, वेहिकुलर एड, गाड़ियों के पीछे जो है डिफरेंट डिफरेंट एड्स आप देखते होंगे, बसेस के साइड्स में लगे होते हैं एड, तो वेहिकुलर एड, तो ये अलग अलग टाइप के हैं जो आउटडोर Media होता है। आउटडोर मतलब कि घर के बाहर जो भी Media आप देख रहे हैं जिसका थ्रू एडवर्टीजमेंट्स की जाती है। और नेक्स्ट है इंटरनेट, इंटरनेट एडवर्टाइजिंग Media, यानी कि इंटरनेट का यूज़ करके, जैसे बैनर एड्स, आप बहुत सारे वेबसाइट पे जाते हैं, ब्लॉग्स पे जाते हैं, ठीक है, या फिर यूट्यूब पे आते हैं तो वहाँ पे आपको बैनर एड्स मिलते हैं, पॉपअप एड्स मिलते हैं, यानी कि कोई भी लिंक क्लिक किया तो आपका एडवर्टीजमेंट ओपन हो जाता है। वीडियो एड्स, जैसे कि आप यूट्यूब पे ये जो वीडियो देख रहे होंगे इसमें आपको स्टार्टिंग में फिर बीच में, बीच में या फिर लास्ट में जो है आपको वीडियो एड्स मिल जाएंगे। तो ये इंटरनेट एडवर्टाइजिंग Media हो गया। यानी कि बहुत सारे चैनल्स हैं जिसके थ्रू जो है कम्युनिकेशन किया जा सकता है, यानी कि प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा सकती है। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है media planning. तो देखिए Media बहुत सारे हैं, बहुत सारे टाइप के Media है, प्रिंट Media है, ब्रॉडकास्ट Media है, इंटरनेट Media है, आउटडोर Media है। तो अब कौन सा Media किस कंपनी के लिए, किस प्रोडक्ट के लिए बेटर होगा, उसके लिए आपको Media प्लान करना पड़ेगा। आप सभी Media का यूज़ तो नहीं कर सकते हैं, तो कौन सा बेस्ट Media रहेगा जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक पहुँचा सके अपनी इन्फॉर्मेशन, अपने प्रोडक्ट के बारे में, वो उसको जो है सेलेक्ट करना, उसको इंप्लीमेंट करना ही एक तरीके का media planning होता है। तो अकॉर्डिंग टू जॉर्ज ई बेल्च, इन्होंने कहा media planning is the series of decision involved in delivering the promotional message in the most effective manner to the largest number of potential customer at lower cost. तो media planning का मतलब क्या हो गया कि आप प्लानिंग कर रहे हो कि किस तरीके से हम कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा पोटेंशियल कस्टमर तक अपने जो इन्फॉर्मेशन है, अपना जो प्रमोशनल मैसेज है वो पहुंचा सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं। वही चीज़ media planning कहलाता है, ठीक है। और जब आप कोई काम प्लानिंग के साथ करते हो ना, तो वहाँ पे क्या होता है कि जो वेस्टफुल एक्टिविटीज़ होती है वो वो जो हट जाती हैं, साइड हो जाती हैं। आप जो काम की, काम की चीज़ें होती है वही चीज़ आप करते हो। प्लानिंग से किया हुआ काम इफेक्टिव होता है। तो media planning has to control wasteful advertising, यानी कि वेस्टफुल एडवर्टाइजिंग करने से आपको बचाता है। यानी कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे एडवर्टीजमेंट कर दे रहे हो, पता चला कि वहाँ के जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे जो कस्टमर्स हैं जो उस प्लेटफॉर्म का यूज़ कर रहे होंगे उनके लिए वो काम की चीज़ ही नहीं, तो वो वेस्टफुल हो गया, वहाँ पे जो अपने पैसा लगाया एडवर्टीजमेंट के लिए वो बेकार हो जाता है। तो media planning अगर आप करते हैं तो वेस्टफुल एडवर्टाइजिंग से आप बच सकते हैं। अप्रोप्रिएट चैनल को सेलेक्ट करने में हेल्प करता है media planning और मैसेज को राइट ऑडियंस तक पहुंचाने में media planning काम करता है। यानी कि अगर आप प्लान करोगे कि कौन सा Media यूज़ किया जाए, कब चलाया जाए एडवर्टीजमेंट, कब दिखाया जाए, अगर ये सारी चीज़ें प्लानिंग से करते हो तो आपका राइट ऑडियंस तक जो है आपका मैसेज पहुँच सकता है और अप्रोप्रिएट चैनल के थ्रू जो है आप पहुंच सकते हैं। अब बात कर लें कि steps कौन-कौन से हैं जो कि media planning में इन्वॉल्व होते हैं। तो नॉर्मली चार मेजर steps होते हैं media planning में। सबसे पहले होता है मार्केट एनालिसिस। मार्केट एनालिसिस यानी कि पहले आप मार्केट को एनालाइज करिए कि किसके लिए आप जो एडवर्टीजमेंट बना रहे हो, who is the target audience, आपका टारगेट ऑडियंस है कौन, पहले मार्केट को आप एनालाइज करिए। Media भाई आपको प्रिंट Media चूज़ करना है कि आपको टीवी पे एडवर्टीजमेंट दिखाना है कि रेडियो पे दिखाना है, उससे पहले आपको ये जानना है कि आपका टारगेट ऑडियंस है, है कौन, आप किसके लिए एडवर्टीजमेंट चलाना चाहते हैं, कौन कौन से फैक्टर हैं उस चीज़ को, उस Media प्लान को सेलेक्ट करने में जो अफेक्ट करेंगे, इन्फ्लुएंस करेंगे, और where and when to focus the advertising effort, यानी कि कब आपको वो सारी एडवर्टाइजिंग एफर्ट्स और कहाँ पे लगानी है। यानी कि वेयर मतलब कि जियोग्राफिकल एरिया, गांव के लोगों के लिए है, शहर के लोगों के लिए है, कब है, दिन में, रात में, या फिर सीजन में, समर सीजन में, विंटर सीजन में, या फिर किसी ओकेजन पे कब, तो ये, ये सारी चीज़ें आपको जो है एनालाइज करनी है। क्लियर। उसके बाद जब आप ये सारी मार्केट एनालिसिस कर लेते हैं, आप डिसाइड कर लेते हैं कि आपका टारगेट ऑडियंस ये है, ये Media प्लान होगा हमारा, ये फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कि यानी कि सपोज करें कि लैंग्वेज आप रूरल एरियाज़ में दिखा रहे हैं, वो भी साउथ साइड में दिखा रहे हैं तो वहाँ की लैंग्वेज अलग होनी चाहिए, आप रूरल एरिया में दिखा रहे हैं और नॉर्थ साइड में दिखा रहे हैं तो वहाँ की लैंग्वेज अलग होनी चाहिए, वहाँ हिंदी होना चाहिए या फिर लोकल लैंग्वेज हो सकता है। तो ये सारे फैक्टर्स जो अफेक्ट करते हैं वो कुछ इंटरनल भी हो सकते हैं, भाई हमारा बजट नहीं है उतना कंपनी का, तो उसके लिए उनको जो है चीपेस्ट मेथड यूज़ करना होगा, चीपेस्ट Media सेलेक्ट करना होगा, तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, तो उसको आप एनालाइज करिए मार्केट को। Then setting media objective, अब आपको जो है Media का ऑब्जेक्टिव सेट करना है कि यानी कि आप वो Media सेलेक्ट क्यों कर रहे हो। क्लियर। जैसे कि एक एग्जांपल हो सकता है reach 60% of target audience, यानी कि हम 60% जो है हमारा टारगेट ऑडियंस जो है उससे 60% तक हम पहुंचना चाहते हैं, ये हमारा Media का objective, यानी कि हम ऐसा Media, ऐसा प्रिंट Media, ब्रॉडकास्ट में या फिर कोई भी Media हम चूज़ करना चाहते हैं जिससे कि हम 60% तक अपने टारगेट ऑडियंस तक हम पहुँच जाएँ, उनको इन्फॉर्म कर सकें, उनको परसुएट कर सकें, उनको रिमाइंड कर सकें, ठीक है। तो कुछ की objective हो सकते हैं जैसे रीच, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा तक हम कस्टमर तक पहुँचे, ये हमारा objective है। फ्रीक्वेंसी, यानी कि हम बार बार अपना एडवर्टीजमेंट दिखाना चाहते हैं, फिर यानी कि ऐसा हम Media यूज़ करना चाहते हैं जहाँ पे लोग बार बार हमारा एडवर्टीजमेंट देखें। जैसे कि आप यूट्यूब पे देखते होंगे कि बार बार सेम टाइप के एडवर्टीजमेंट आप जो है कभी भी कोई वीडियो देख रहे हैं तो बार बार सेम टाइप के एडवर्टीजमेंट आते हैं। फ्रीक्वेंसी आपका ये objective है कि बार बार लोग हमारा आपका एडवर्टीजमेंट देखें। कंटिन्यूअस, यानी कि यहाँ पे आपका मेन मोटिव होता है कि आप पूरे साल भर जो है, चाहे वो वीकली आ रहा हो, चाहे वो मंथली आ रहा हो, चाहे पर डे आप जो है एक बार एडवर्टीजमेंट आ जाए। या फिर पल्सेटिंग, पल्सेटिंग मतलब क्या होता है कि पूरे साल भर आपका एडवर्टीजमेंट तो आ ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ जब कोई सीजन सीजन आ गया, यानी कि सपोज करिए कोई फंक्शन आ गया, फेस्टिवल आ गया, तो उस टाइम आपकी एडवर्टीजमेंट ज़्यादा हो जाए, तो उसको पल्सेटिंग, पल्सेटिंग यानी कि पल्स बढ़ जाता, ठीक है। तो कंटिन्यूअस तो था ही लेकिन अचानक से बढ़ जाए, ठीक है। उसके बाद डिसकंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस यानी कि खाली सीजन में आएगा, जैसे कि बहुत सारे जो फ्रिज हो गया या फिर आ, क्या कहते हैं कि आपका एसी हो गया, तो ये सब क्या है, इनकी एडवर्टीजमेंट जब समर सीजन आने होता है तब ज़्यादा होती हैं, तो विंटर सीजन में इनके कम कर दिया जाता है। तो डिसकंटिन्यूस यानी कि सीजन में बढ़ेगा और जो ऑफ सीजन रहेगा तो वहाँ पे उसको एडवर्टाइजमेंट को बंद कर दिया जाएगा। तो क्या objective है पहले उसको आप सेट कर लीजिए, ठीक। उसके बाद फिर जब objective क्लियर हो गया, आपने मार्केट को एनालाइज कर लिया, आपने ऑब्जेक्ट Media का objective चूज़ कर लिया कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचना है या फिर बार बार दिखाना है या पूरे साल तक एक जैसा कंटिन्यूस एडवर्टाइजमेंट दिखाना है या फिर एक जैसा दिखाना है लेकिन सीजन में ज़्यादा एडवर्टीजमेंट दिखाना है या फिर आपको जो है सिर्फ सीजन में दिखाना है, बाकी टाइम पे नहीं दिखाना है, तो ये objective आप सेट कर लीजिए। उसके बाद फिर media strategy को डेवलप करिए और इंप्लीमेंट करिए। Media strategy डेवलपमेंट मतलब कि आपका टारगेट ऑडियंस कौन है, for whom advertising is done, यानी कि आप किसके लिए एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, ठीक है, उसको आप सेलेक्ट करिए। उसके बाद Media बजट, आपको कितना पैसा खर्च करना है, how much money to be spend to achieve the advertising goal, यानी कि जो भी एडवर्टाइजिंग गोल है उसको अचीव करने के लिए कितना पैसा खर्च करने के लिए आप जो है तैयार हैं, उसको सेलेक्ट करिए। तो Media बजट यानी कि कैसे आप जो है एडवर्टाइजिंग बजट सेट कर सकते हो, उसके लिए वीडियो हमने पहले ही डिस्कस कर चुका है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे media strategy में आपको ये भी देखना है कि कौन से Media पे कितना पैसा आप खर्च कर सकते हैं, क्लियर, आपको अपना बजट भी देखना पड़ेगा। उसके बाद फिर आप Media सेलेक्ट कर लीजिए कि which media type is to be use, यानी कि आप सपोज करिए कि आप जो है गृहिणियों के लिए यानी कि जो हाउस वाइफ्स होती हैं उनके लिए जो है आप एडवर्टीजमेंट चलाना चाहते हैं, तो क्या उनके लिए आप जो है इंटरनेट पर चलाएंगे या फिर टेलीविज़न पर चलाएंगे या फिर प्रिंट Media का चूज़ करेंगे। Media selection ये डिपेंड करता है कि आपका टारगेट ऑडियंस कौन है, ये डिपेंड करता है टारगेट ऑडियंस पे। अब हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ बट ऑब्वियस बात है कि आप नॉर्मली देखा जाए तो ट्रेंड क्या होता है कि वो लोग सीरियल्स ज़्यादा देखते हैं, ठीक है, घर पे होते हैं तो सीरियल्स ज़्यादा देखते हैं, तो आपको बेटर Media कौन सा रहेगा कि आप टीवी पे एडवर्टीजमेंट करिए, ठीक है। जो ट्रैवलिंग पे रहते हैं तो रेडियो ज़्यादा देखते होंगे, सुनते होंगे, तो रेडियो सुनते हैं तो उनको रेडियो पे एडवर्टीजमेंट करिए। तो आपको ये Media selection करना होगा ये जान के कि टारगेट ऑडियंस कौन है। अब गाँव में चले जाइए तो गाँव में या तो लोग टीवी देखते हैं या फिर न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो ये बेटर ऑप्शन होगा आपको टीवी या न्यूज़पेपर, इन दोनों में से कोई भी चूज़ करना, Media selection, ठीक है। तो which media type is to be used. उसके बाद फिर आता है Media शेड्यूलिंग। Media शेड्यूल यानी कि कब आपका एडवर्टीजमेंट आएगा, कितना ड्यूरेशन का होगा, तीस सेकंड का होगा, पंद्रह सेकंड का होगा, एक मिनट का होगा, कौन सी डेट को आएगा, तो ये शेड्यूल करना, ठीक है, कि कौन सी डेट पे कहाँ पे कितने बजे तक आएगा, कितना ड्यूरेशन का होगा, ये सारी चीज़ें Media शेड्यूलिंग हो गई। तो ये Media को स्ट्रेटजी डेवलपमेंट कहलाता है, ठीक। और जब आपने Media strategy डेवलप कर ली कि कौन सा टारगेट ऑडियंस है, बजट कितना होगा, सिलेक्शन कौन से Media का यूज़ करेंगे और टाइमिंग क्या होगी, ये सारी चीज़ें जब आप स्ट्रेटजी डेवलप कर लेते हो उसको फिर इंप्लीमेंट करने की आप फाइनली एडवर्टीजमेंट को चला दीजिए Media पे। बताइए कि टीवी पे आपका जो है कपिल शर्मा शो आ रहा था, उस कपिल शर्मा शो के बीच में ही जो है एडवर्टीजमेंट आना था, तो वो आपका एडवर्टीजमेंट आ गया। अब एडवर्टीजमेंट तो आ गया, अगला काम क्या है, इवैल्यूएशन एंड फॉलो अप। यानी कि अब आप ये देखिए कि जिस एडवर्टीजमेंट objective के साथ आपने जो है वहाँ पे एडवर्टीजमेंट को शो किया था, क्या वो अचीव हुआ, क्या वो objective अचीव हुआ, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हम टारगेट ऑडियंस तक पहुँचना चाहते थे, क्या हम पहुँच पाए या नहीं पहुंच पाए। इसको इवैल्यूएट करिए और फॉलोअप करिए। फॉलोअप करने का मतलब कि दोबारा से चेक करिए, अगर नहीं पहुंच पाए है तो फिर कोई ना कोई दूसरा स्ट्रेटजी डेवलप करिए, कोई दूसरा Media चूज करिए, फिर कोई दूसरी टाइमिंग चूज करिए, फिर कोई दूसरा डेट चूज करिए कि जब आपको एडवर्टीजमेंट दिखाना हो उस Media पे। तो ये पूरा जो है media planning होती है। होप कि आपके डाउट्स क्लियर होंगे। Wish you all the best, keep watching.